कम उम्र में जो अरपपती बने जे पॉल गेटी उन्होंने दुनिया को तीन सिध्धान दिये पहला अगर अमीर और कामिया बनना है तो बिजनस करना होगा नौकरी से सिरफ आजीवी का चलेगी बुरी चीज नहीं है लेकिन सिरफ आजीवी का चलेगी और दूसरा सिध्धान तुन्होंने दिया कि वो बिजनस कैसा हो वो बिजनस हो FMCG प्रोडक्ट का इसलिए टाटा ट्रक बनाते बनाते चाय बनाने लगा नमक बनाने लगा रिलायंस भिंडी बेचने लगा और तीसरा सिदान तो उन्होंने दिया कि वो बिजनस 3% आप पर निर्भर करे और 97% लोगों पर निर्भर करे यानि नेटवर्क बनाए बिना आप अमीर और काम्याब नहीं बन सकते आप किसी भी बड़े काम्याब इंसान की जीवनी पढ़ लेना उसका कहीं नेटवर्क जरूर होगा चाहे वो टाटा बिरला हो, रामदेव बाबा हो, या कोई स्पोर्च परसन हो, कोई बड़ा बिजनसमेन हो या फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी हो इन लोगों की काम्याबी का एक रीजन इनका नेटवर्क होता है और जो लोग पूछते न की जोड़ना क्यों है, इन लोगों कुछ ड़ब से नहीं है आप जब भी कोई बड़ा इतिहास पड़ोगे, एक बहुत चोकाने वाली चीज़ मिलेगी कि पूरी दुनिया में हम अकेले ऐसे थे जो एक हजार वर्ष तक हस्ते हस्ते गुलाम रह गए चालिस करोड थे फिर भी रह गए रीजन एक सर्वे हुआ था अमेरिका जपान और इंडिया के बीच कि ये तीनों क्या करते हैं जब बिजली जाती है अमेरिका का सिंपल वो इलेक्रिसिटी बोट को फोन करता है और बिजली की विवस्ता करवाता है जापान 99% जापानी खुदी बिजली ठीक कर लेते हैं और एक आद की जुरुएत हो दिये तो इलेक्रिसिटी बोट पर फोन लगाते है इंडिया वाला क्या करता है ये बाहर निकलता है देखता है इधर की भी गई इधर की भी गई तुझे क्या जुरुत पड़ी है तू भी मस्तर है हम एक हजार वर्ष तक सिरफ इसी लिए गुलाम रह गए कि जब भी जुरुत पड़ी की बाहर निकलके देखा ये भी गुलान ये भी गुलान तुझे क्या चिन्ट है तू भी मस्त रहे तो ये भी जॉप कर रहे तूझे क्या पढ़ी है अमीर बनने की जैसे कट रही है कटने दे और जो लोग कहते हैं ना कि नेटवर्क मार्केटिंग मेरे लेवल का बिजनस नहीं है तो आज कंपनी की सिचुएशन ऐसी हो गई है कि कंपनिया प्लान कर रही है कि जो पचास हजार लेने वला है उसको बहार निकालो और इसकी जगा पांच दस दस हजार वले नए लेकर आओ यंग्स्टेर्स लेकर आओ रीजन वो पचास हजार कमाने वाला अब न्यू स्किल सीखने के लिए रेडी नहीं है और ना उसके अंद लोगों को लगता है कि नेटवर्क मार्किटिंग मेरे लेवल का बिजनस नहीं है मैं लोगों को जाकर प्लान नहीं दिखा सकता तो भाई जब खाने के लाने पड़ेंगे ना जब कंपनी बाहर कर देगी आप लोगों को जब सेलरी आना बंद हो जाएगी तो अपना मार्किटिंग है इतनी अच्छी इंडस्ट्री जहां लोग अपनी जिंदगी बदलने के साथ साथ लोगों की जिंदगी बदल जाते हैं कितने लोगों की जिंदगी